श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप सभी पर महादेव की कृपा सदा बनी रहे। इससे पहले का अध्याय सुनने के लिए और कमेंट्स करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आज सुनिए शिव महापुराण कथा में आगे का वृत्तांत।
और आज की कथा बहुत रोचक होने वाली है, इसलिए हो सके तो अपना कीमती समय इस कथा को जरूर दीजिएगा। नंदीश्वर ने आगे सनत कुमार जी से कहा, हे बुद्धिमान सनत कुमार जी, अब तुम पिनाकधारी भगवान शिव के किरात नामक अवतार का वर्णन भी सुनो। उस अवतार में उन्होंने मूक नामक दैत्य का वध और प्रसन्न होकर अर्जुन को वर प्रदान किया था। जब सुयोधन ने महाबली पांडवों को द्यूत क्रीड़ा में जीत लिया, तब वे सती साध्वी द्रौपदी के साथ द्वैत वन में चले आए। वहीं वे पांडव सूर्य द्वारा दी हुई बटलोई का आश्रय लेकर सुखपूर्वक अपना समय बिताने लगे। हे प्रियवर, उसी समय सुयोधन ने आदरपूर्वक मुनिवर दुर्वासा को छल करने के प्रयोजन से पांडवों के निकट जाने के लिए प्रेरित किया। सुयोधन अर्थात दुर्योधन। तब महर्षि दुर्वासा अपने दस हजार शिष्यों के साथ आनंद पूर्वक वहां गए और पांडवों से मनुकूल भोजन की याचना करने लगे। तब उन सभी पांडवों ने उनकी प्रार्थना स्वीकार करके दुर्वासा आदि तपस्वी मुनियों को स्नान करने के लिए भेज दिया। क्योंकि पांडव जानते थे कि दुर्वासा ऋषि को जब क्रोध आ जाए तो वो किसी को भी श्राप देने से छोड़ते नहीं हैं। मुनीश्वर, इधर अन्ना भाव के कारण वे सभी पांडव बड़े संकट में पड़ गए। मन ही मन प्राण त्याग देने का विचार करने लगे। तब द्रौपदी ने श्री कृष्ण का स्मरण किया और वे तत्काल ही वहां आ पहुंचे और शाक के पत्ते का भोग लगाकर उन सभी तपस्वियों को तृप्त कर दिया। फिर तो महर्षि दुर्वासा अपने शिष्यों को तृप्त हुआ जानकर स्नान करने के बाद वहां से चलते बने। इस प्रकार भगवान कृष्ण की कृपा से उस समय पांडव संकट से मुक्त हो पाए। फिर भगवान कृष्ण ने पांडवों को शिव जी की आराधना करने की सम्मति दी। फिर व्यास जी ने भी आकर उन्हें शंकर जी की आराधना करने का आदेश देते हुए कहा, हे पांडवों, शिव जी संपूर्ण दुखों का नाश करने वाले हैं। वे भक्ति करने से थोड़े ही समय में प्रसन्न हो जाते हैं, इसलिए सभी लोगों को शंकर जी की सेवा अवश्य करनी चाहिए। वे महेश्वर प्रसन्न होने पर भक्तों की सारी इच्छाएं पूर्ण कर देते हैं। यहाँ तक कि वे इस लोक में सारा भोग और परलोक में मोक्ष तक दे डालते हैं। ये बिल्कुल निश्चित बात है। इसलिए भुक्ति मुक्ति रूपी फल की कामना करने वाले मनुष्यों को सदा शंभु की सेवा करनी चाहिए, क्योंकि भगवान शंकर साक्षात परम पुरुष, दुष्टों के संहारक और सत्पुरुषों के आश्रय स्वरूप हैं। अब अर्जुन पहले दृढ़तापूर्वक शक्र विद्या का जप करें, तब इंद्र पहले परीक्षा लेंगे। जब संतुष्ट हो जाएंगे, प्रसन्न होने पर वे सर्वदा विघ्नों का नाश करते रहेंगे और फिर शिव जी का श्रेष्ठ मंत्र प्रदान करेंगे। नंदीश्वर कहते हैं, हे मुने, ऐसा कहकर व्यास जी अर्जुन को बुलाकर उन्हें शक्र विद्या का उपदेश देने को तत्पर हुए। तब तीक्ष्ण बुद्धि वाले अर्जुन ने स्नान करके पूर्व दिशा की ओर मुंह करके बैठकर उस विद्या को ग्रहण कर लिया। फिर उदार बुद्धि मुनिवर व्यास जी ने अर्जुन को पार्थिव लिंग के पूजन का विधान बताकर कहा, पार्थ, अब तुम यहाँ से परम रमणीय इंद्रकील पर्वत पर जाओ और वहां जाह्नवी के तट पर बैठकर सम्यक रूप से तपस्या करो। ये विद्या अदृश्य रूप से सदा तुम्हारा हित करती रहेगी। अर्जुन को ऐसा आशीर्वाद देकर व्यास जी पांडवों से कहने लगे, हे पांडवों, तुम लोग धर्म पर दृढ़ बने रहो, इससे तुम्हें सर्वथा श्रेष्ठ सिद्धि प्राप्त हो जाएगी और इसमें अन्यथा विचार करने की कोई जरूरत भी नहीं है। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, इस प्रकार मुनिवर व्यास उन पांडवों को आशीर्वाद देकर तथा शिवजी के चरण कमलों का स्मरण करके तुरंत ही अंतर्ध्यान हो गए। उधर शिव मंत्र के धारण करने से अर्जुन में भी अनुपम तेज व्याप्त हो गया। वे उस समय उद्दीप्त हो उठे। अर्जुन को देखकर सभी पांडवों को निश्चय हो गया कि अवश्य ही अब हमारी विजय होगी, क्योंकि अर्जुन में भी विपुल तेज उत्पन्न हो गया है। तब उन्होंने अर्जुन से कहा, व्यास जी के कहे अनुसार तो ऐसा प्रतीत होता है कि इस कार्य को केवल तुम ही कर सकते हो, ये दूसरे के द्वारा कभी भी सिद्ध नहीं हो सकता। इसलिए हे अर्जुन, जाओ और हम लोगों का जीवन सफल बनाओ। तब अर्जुन ने चारों भाइयों और द्रौपदी से अनुमति मांगी। उन लोगों को अर्जुन के विछोह का दुख तो हुआ, पर कार्य की महत्ता को देखकर सभी ने अनुमति दे दी। फिर तो अर्जुन मन ही मन प्रसन्न हुए, उस उत्तम पर्वत अर्थात इंद्रकील को चले गए। वहां पहुंचकर वे गंगा जी के पास एक मनोरम स्थान पर, जो स्वर्ग से भी उत्तम और अशोक वन से सुशोभित थी, ठहर गए। वहां उन्होंने स्नान करके गुरुवर को नमस्कार किया और जैसा उपदेश मिला था उसी के अनुसार स्वयं ही अपना वेश बनाया। फिर पहले मन ही मन इंद्रियों का अपकर्ष करके वे आसन लगाकर बैठ गए। फिर समसूत्र वाले सुंदर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके उनके आगे अनुपम तेजोराशि शंकर जी का ध्यान करने लगे। वे तीनों समय स्नान करके अनेक प्रकार से बारंबार शिव जी की पूजा करते हुए उपासना में लीन रहने लगे। तब अर्जुन के शिरोभाग से तेज की ज्वाला निकलने लगी। उसे देखकर इंद्र के गुप्तचर भयभीत हो गए। वे सोचने लगे, ये यहाँ कब आ गया? पुनः उन्होंने ऐसा विचार किया कि ये घटना इंद्र को बतला देनी चाहिए। ऐसा सोचकर वे तत्काल ही इंद्र के पास गए। गुप्तचरों ने कहा, हे देवेश, वन में एक पुरुष तपस्या कर रहा है, परंतु हमें पता नहीं कि वह देवता है, ऋषि है, सूर्य है अथवा अग्नि। उसी के तेज से संतप्त होकर हम आपके पास आए हैं। हमने उसका चरित्र भी आपसे निवेदित कर दिया। अब आप जैसा उचित समझे वैसा कीजिए। नंदीश्वर कहते हैं, हे मुने, उन गुप्तचरों के ऐसा कहने पर इंद्र को अपने पुत्र अर्जुन का सारा मनोरथ ज्ञात हो गया। तब वे पर्वत रक्षकों को विदा करके स्वयं वहां जाने का विचार करने लगे। हे विप्रवर, इंद्र अर्जुन की परीक्षा लेने के लिए एक वृद्ध ब्रह्मचारी ब्राह्मण का वेश बनाकर वहां पहुंचे। उस समय उन्हें आया हुआ देखकर पांडुपुत्र अर्जुन ने उनकी पूजा की और फिर उनकी स्तुति करके आगे खड़े होकर पूछने लगे, ब्राह्मण, बताइए, इस समय कहाँ से आपका शुभागमन हुआ है?
इस पर ब्राह्मण वेशधारी इंद्र ने अर्जुन को ऐसे वचन किए जिससे वह तपस्या से डिग जाए। पर जब अर्जुन को दृढ़ निश्चय देखा तब अपने स्वरूप में प्रकट होकर इंद्र ने अर्जुन को भगवान शंकर का वह गुप्त मंत्र बतलाया और उसका जप करने की आज्ञा दे दी। फिर अपने अनुचरों को सावधानी के साथ अर्जुन की रक्षा करने का आदेश देकर वे अर्जुन से बोले, हे भद्र, तुम्हें कभी भी प्रमाद पूर्वक राज्य नहीं करना चाहिए, परंतु ये विद्या तुम्हारे लिए श्रेयस्कर होगी। साधक को सभी प्रकार से धैर्य धारण किए हुए रहना चाहिए। रक्षक तो भगवान शिव है ही, वे संपत्तियां और फल अर्थात मोक्ष दोनों समान रूप से दे देंगे और इसमें तनिक भी संशय नहीं है। नंदीश्वर कहते हैं, हे मुने, इस प्रकार अर्जुन को वरदान देकर देवराज इंद्र शिवजी के चरण कमलों का स्मरण करते हुए अपने भवन को लौट गए। तब महावीर अर्जुन ने भी सुरेश्वर को प्रणाम किया और फिर वे मन को वश में करके इंद्र के उपदेशानुसार शिवजी के उद्देश्य से तपस्या करने लगे। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, फिर अर्जुन व्यास जी के उपदेशानुसार विधि पूर्वक स्नान और न्यास आदि करके परम भक्ति के साथ शिव जी का ध्यान करने लगे। उस समय वे एक श्रेष्ठ मुनि की तरह एक ही पैर के बल पर खड़े होकर सूर्य की ओर एकाग्र दृष्टि करके खड़े खड़े मंत्र का जाप कर रहे थे। इस प्रकार वे परम प्रेम पूर्वक मन ही मन शिव जी का स्मरण करके शंभु के सर्वोत्कृष्ट पंचाक्षर मंत्र अर्थात नमः शिवाय का जाप करते हुए घोर तप करने लगे। उस तपस्या का ऐसा उत्कृष्ट तेज प्रकट हुआ जिससे देवगण विस्मित हो गए। पुनः वे शिवजी के पास गए और समाहित चित्त से बोले, हे सर्वेश, एक मनुष्य आपके लिए तपस्या में निरत है। प्रभु, वह व्यक्ति जो कुछ चाहता है उसे आप क्यों नहीं दे देते? नंदीश्वर कहते हैं, मुने, ऐसा कहकर देवताओं ने अनेक प्रकार से उनकी स्तुति की। फिर उनके चरणों की ओर दृष्टि लगाकर वे विनम्र भाव से खड़े हो गए। तब उदार बुद्धि और प्रसन्नात्मा महाप्रभु शिवजी उस वचन को सुनकर ठठाकर हंस पड़े। देवताओं से इस प्रकार बोले, देवताओं, अब तुम लोग अपने स्थान को लौट जाओ। मैं सब तरह से तुम लोगों का कार्य संपन्न करूंगा, ये बिल्कुल सत्य है और इसमें संदेह बिल्कुल नहीं। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, शंभु के उस वचन को सुनकर देवताओं को पूर्णतया निश्चय हो गया। तब वे सब के सब अपने स्थान को लौट गए। इसी समय मूक नामक दैत्य शूकर का रूप धारण करके वहां आया। विपेंद्र उसे उस समय मायावी दुरात्मा दुर्योधन ने अर्जुन के पास भेजा था। वह जहां अर्जुन स्थित थे उसी मार्ग से अत्यंत वेग पूर्वक पर्वत शिखरों को उखाड़ता हुआ, वृक्षों को छिन्न भिन्न करता हुआ और अनेक प्रकार के शब्द करता हुआ आया। तब अर्जुन की भी दृष्टि उस मूक नामक असुर पर पड़ी और फिर वे शिवजी के पाद पद्मों का स्मरण करके इस प्रकार विचार करने लगे। अर्जुन मन ही मन कहने लगे कि ये कौन है, कहाँ से आ रहा है, ये तो क्रूर कर्मा दिखाई पड़ रहा है, निश्चय ही ये मेरा अनिष्ट करने के लिए ही यहाँ आ रहा है, इसमें तनिक भी संशय नहीं, क्योंकि जिसका दर्शन होने पर अपना मन प्रसन्न हो जाए वो निश्चय ही अपना हितैषी है, और जिसके देखने पर मन व्याकुल हो जाए वो तो शत्रु ही होता है। आचार से कुल का, शरीर से भोजन का, वार्तालाप से शास्त्र ज्ञान का और नेत्र से स्नेह का परिचय मिलता है। आकार से, चाल ढाल से, चेष्टा से, बोलने से और नेत्र तथा मुख के विकार से मन के भीतर का भाव जाना जाता है। नेत्र चार प्रकार के कहे गए हैं, उज्जवल, सरस, तिरछे और लाल। विद्वानों ने इनका भाव भी अलग अलग बतलाया है। नेत्र मित्र का संयोग होने पर उज्जवल, पुत्र दर्शन के समय सरस, कामिनी के प्राप्त होने पर वक्र और शत्रु के दिख जाने पर लाल हो जाते हैं। और इस नियम के अनुसार इससे देखते ही मेरी सारी इंद्रियां कलुषित हो उठी हैं, इसलिए निस्संदेह ये शत्रु ही है और मार डालने योग्य है। इधर मेरे लिए गुरुजी की आज्ञा भी ऐसी है कि राजन, जो तुम्हें कष्ट देने के लिए तैयार हो उसे तुम बिना किसी प्रकार का विचार किए अवश्य ही मार डालना, तथा मैंने इसलिए आयुध भी तो धारण कर रखा है। ऐसा विचार कर अर्जुन ने अपने धनुष पर बाण चढ़ाया और डटकर वहीं खड़े हो गए। इसी बीच भक्त वत्सल भगवान शंकर अर्जुन की रक्षा, उनकी भक्ति की परीक्षा और उस दैत्य का नाश करने के लिए शीघ्र ही वहां आ पहुंचे। उस समय उनके साथ गणों का यूथ भी था और वे महान अद्भुत सुशिक्षित भील का रूप धारण किए हुए थे। उनकी कांच बंधी हुई थी और उन्होंने वस्त्र खंडों से ईशान ध्वज बांध रखा था। उनके शरीर पर श्वेत धारियां चमक रही थी, पीठ पर बाणों से भरा हुआ तरकश बंधा हुआ था और वे स्वयं धनुष बाण धारण किए हुए थे। उनका गण यूथ भी वैसे ही साज सज्जा से युक्त था। इस प्रकार शिव भिल्लराज बने हुए थे। वे सेनाध्यक्ष होकर तरह तरह के शब्द करते हुए आगे बढ़े। इतने में सुअर की गुर्राहट का शब्द दसों दिशाओं में गूंज उठा। उस शब्द से पर्वत आदि सभी जड़ पदार्थ झन्ना उठे। तब उस वनेचर के शब्द से घबराकर अर्जुन सोचने लगे, अहो, क्या ये भगवान शिव तो नहीं है जो यहाँ शुभ करने के लिए पधारे हैं? क्योंकि मैंने पहले भी ऐसा ही सुन रखा है। पुनः श्री कृष्ण और व्यास जी ने भी ऐसा ही कहा है और बारंबार देवताओं ने भी स्मरण करके ऐसी ही घोषणा की है कि शिव जी कल्याणकर्ता और सुखदाता हैं। वे मुक्ति प्रदान करने के कारण मुक्तिदाता कहे जाते हैं। उनके नाम का ध्यान करने से ही मनुष्य का निश्चय ही कल्याण हो जाता है। जो लोग सर्वभाव से उनका भजन करते हैं उन्हें स्वप्न में भी दुख का दर्शन नहीं होता। अगर कदाचित कुछ दुख आ भी जाता है तो उसे कर्मों का फल ही समझना चाहिए। सो भी बहुत की आशंका होने पर भी थोड़ा होता है, या फिर उसे विशेष रूप से प्रारब्ध का ही अर्थात पूर्व जन्म का ही दोष मानना चाहिए।
या कभी कभी भगवान शंकर अपनी इच्छा से थोड़ा या अधिक दुख भुगताकर फिर निस्संदेह उसे दूर भी कर देते हैं और उससे दोगुना सुख भी देते हैं। ये बहुत गहन रहस्य की बात है जो आज के इस अध्याय में आपको बताई है। वे विष को अमृत और अमृत को विष भी बना देते हैं। अर्जुन मन ही मन सोच रहे हैं कि यों जैसी उनकी इच्छा होती है वैसा ही शिव करते रहते हैं। भला उन समर्थ को कौन मना कर सकता है? अन्यान्य प्राचीन भक्तों की भी ऐसी ही धारणा थी। इसलिए भावी भक्तों को सदा इस विचार पर अपने मन को स्थिर रखना चाहिए। लक्ष्मी रहे या चली जाए, मृत्यु आंखों के सामने ही क्यों ना उपस्थित हो जाए, लोग निंदा करें या प्रशंसा, परंतु शिव भक्ति से दुखों का विनाश अवश्य ही होता है। शंकर जी अपने भक्तों को, चाहे वे पापी हों या पुण्यात्मा, सदा सुख ही देते हैं। अगर कभी वे परीक्षा के लिए भक्तों को कष्ट में डाल भी देते हैं तो अंत में दयालु स्वभाव होने के कारण वे ही उसके सुखदाता भी होते हैं, उसे सुख प्रदान भी करते हैं। फिर तो वह भक्त उसी प्रकार निर्मल भी हो जाता है जैसे अग्नि में तपाया हुआ सोना शुद्ध हो जाता है। इसी तरह की बातें मैंने पहले भी मुनियों के मुंह से सुन रखी हैं, इसलिए मैं तो शिव जी का भजन करके उसी से उत्तम सुख प्राप्त करूंगा। अर्जुन मन में ऐसा विचार कर ही रहे थे कि तब तक बाण का लक्ष्यभूत वह सुअर वहां आ पहुंचा। उधर शिव जी भी उस सुअर के पीछे लगे हुए दिख पड़े। उस समय उन दोनों के बीच में वह शूकर अद्भुत शिखर सा दिख रहा था। उसकी बड़ी महिमा भी कही गई है। तब भक्त वत्सल भगवान शंकर अर्जुन की रक्षा करने के लिए बड़े वेग से आगे बढ़े। इसी समय उन दोनों ने उस शूकर पर बाण चलाया। शिवजी के बाण का लक्ष्य उसका पिछला भाग था, जिस तरह पूंछ थी, और अर्जुन ने उसके मुख को अपना निशाना बनाया था। शिवजी का बाण उसके पिछले भाग से प्रवेश करके मुंह के रास्ते से निकल गया और शीघ्र ही भूमि में विलीन हो गया तथा अर्जुन का बाण उसके पिछले भाग से निकलकर बगल में ही गिर पड़ा। तब वह शुकर रूपधारी दैत्य उसी क्षण मरकर धरती पर गिर गया। उस समय देवताओं को महान हर्ष हुआ। उन्होंने पहले तो जय जयकार करते हुए पुष्पों की वर्षा की, फिर वे बारंबार नमस्कार करके भगवान शिव की स्तुति करने लगे। उस समय उन दोनों ने दैत्य के उस क्रूर रूप की ओर देखा। उसे देखकर शिव जी का मन संतुष्ट हो गया और फिर अर्जुन को महान सुख प्राप्त हुआ। फिर अर्जुन मन ही मन विशेष रूप से सुख का अनुभव करते हुए कहने लगे, अहो, ये श्रेष्ठ दैत्य परम अद्भुत रूप धारण करके ही मुझे मारने के लिए यहाँ आया था, परंतु शिवजी ने ही मेरी रक्षा की है। निस्संदेह उन परमेश्वर ने ही आज इसे मारने के लिए मेरी बुद्धि को प्रेरित किया होगा। ऐसा विचार कर अर्जुन ने शिव नाम संकीर्तन किया और फिर बारंबार उनके चरणों में प्रणाम करके उनकी स्तुति की। नंदीश्वर कहते हैं, महाज्ञानी सनत कुमार जी, अब परमात्मा शिव की उस लीला को भी सुनो जो भक्त वत्सलता से युक्त तथा उनकी दृढ़ता से भरी हुई है।
फिर शिवजी ने उस बाण को लाने के लिए तुरंत ही अपने अनुचर को भेजा। उधर अर्जुन भी उसी निमित्त वहां आए। इस प्रकार एक ही समय में रुद्रानुचर तथा अर्जुन दोनों बाण उठाने के लिए वहां पहुंच गए। तब अर्जुन ने उसे डरा धमकाकर अपना बाण उठा लिया। ये देखकर उस अनुचर ने कहा, हे ऋषि सत्तम, आप क्यों इस बाण को ले रहे हैं? ये हमारा सहायक है, ये हमारा बाण है, इसे छोड़ दीजिए। भिल्ल राज के उस अनुचर द्वारा ऐसा कहे जाने पर मुनिश्रेष्ठ अर्जुन ने शंकर जी का ध्यान किया और इस प्रकार कहा, हे वंचर, तू तो बड़ा मूर्ख है, तू बिना सोचे समझे क्या क्या बकवास कर रहा है। इस बाण को तो मैंने अभी अभी छोड़ा है, फिर ये तेरा कैसे हुआ? इसकी धारियों और पिच्छों पर मेरा ही नाम अंकित है, फिर ये तेरा कैसे हो गया? तेरा कुटिल स्वभाव छूटना बड़ा कठिन है। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, अर्जुन का यह कथन सुनकर भिल्ल रूपी गणेश्वर को हंसी आ गई। तब वह ऋषि रूप में वर्तमान अर्जुन को यों उत्तर देते हुए बोला, रे तापस सुन, जान पड़ता है तू तपस्या नहीं कर रहा है, केवल तेरा वेश ही तपस्वी का है, क्योंकि सच्चा तपस्वी छल कपट नहीं करता। भला जो मनुष्य तपस्या में निरत होगा वो कैसे मिथ्या भाषण करेगा, कैसे झूठ बोलेगा और कैसे छल करेगा? अरे तू मुझे अकेला मत समझ, तुझे पता होना चाहिए कि मैं एक सेना का अधिपति हूँ। हमारे स्वामी बहुत से वंचारी भीलों के साथ वहां बैठे हुए हैं। वे विग्रह तथा अनुग्रह करने में सर्वथा समर्थ हैं। ये बाण जिसे तूने अभी अभी उठा लिया है, ये उन्हीं का है। ये बाण कभी तेरे पास टिक नहीं सकेगा। तापस, तू क्यों अपनी तपस्या का फल नष्ट करना चाहता है? मैंने तो ऐसा सुन रखा है कि चोरी करने से, छल पूर्वक किसी को कष्ट पहुंचाने से, विस्मय करने से और सत्य का त्याग करने से प्राणी का तप क्षीण हो जाता है। ये बिल्कुल सत्य है। ऐसी दशा में तुझे अब तपस्या का फल कैसे प्राप्त होगा? उस बाण को ले लेने से तू तपस्या से च्युत और कृतघ्न हो जाएगा, क्योंकि निश्चय ही ये मेरे स्वामी का बाण है और तेरी रक्षा के लिए ही उन्होंने इसे छोड़ा था। इस बाण से तो उन्होंने शत्रु को मार ही डाला, फिर बाण को भी सुरक्षित रखा। तू तो महान कृतघ्न और तपस्या में अमंगल करने वाला है। जब तू सत्य नहीं बोल रहा है, तब फिर इस तपस्या से सिद्धि की अभिलाषा तू भला कैसे रख सकता है? अगर तुझे बाण से ही प्रयोजन है, तुझे ये बाण चाहिए ही, तो तू मेरे स्वामी से मांग ले। वे स्वयं इस प्रकार के बहुत से बाण तुझे दे सकते हैं। मेरे स्वामी आज यहाँ वर्तमान हैं, तू उनसे क्यों नहीं याचना कर लेता? तू जो उपकार का परित्याग करके अपकार करना चाहता है और अभी अभी कर भी रहा है, ये तेरे लिए उचित नहीं है, इसलिए तू ये चालाकी छोड़ दे।
इस पर कुपित होकर हे सनत कुमार जी, अर्जुन ने उससे कई बातें कही। दोनों में बड़ा भारी विवाद हो गया। अंत में अर्जुन कहने लगे, अरे वंचारी भील, तू मेरी सारी बात सुन ले। जिस समय तेरा स्वामी आएगा उस समय मैं उसे उसका फल भी अवश्य चखाऊंगा। तेरे साथ युद्ध करना तो मुझे शोभा नहीं देता, इसलिए मैं तेरे स्वामी के साथ ही युद्ध करूंगा, क्योंकि सिंह और गीदड़ का युद्ध उपहास के लायक ही माना जाता है। भील, तूने मेरी बात तो सुन ही ली, अब तू मेरे महान बल को भी देखेगा। जा, अपने स्वामी के पास लौट जा, या फिर तेरी जैसी इच्छा हो वैसा कर ले। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, अर्जुन के ऐसा कहने पर वह भील जहां शिव अवतार सेनापति किरात विराजमान थे वहां गया और उन भीलराज से अर्जुन का सारा वचन विस्तार पूर्वक कह सुनाया। उसकी बात सुनकर उन किरातेश्वर को महान हर्ष हुआ। तब भील रूपधारी भगवान शंकर अपनी सेना के साथ वहां गए। उधर पांडुपुत्र अर्जुन ने भी जब किरात की उस सेना को देखा तब वे भी धनुष बाण लेकर सामने आकर डट गए। फिर किरात ने पुनः उस दूत को भेजा और उसके द्वारा भरतवंशी महात्मा अर्जुन से ऐसा कहलवाया। किरात ने कहा, हे तपस्विन, तनिक इस सेना की ओर भी तो देखो। अरे अब तुम बाण छोड़कर जल्दी भाग जाओ। क्यों तुम इस समय एक सामान्य काम के लिए अपने प्राण गंवाना चाहते हो? तुम्हारे भाई दुख से पीड़ित हैं, तुम्हारी पत्नी तो उनसे भी बढ़कर दुखी हो रही है, और मेरा तो ऐसा विचार है कि ऐसा करने से पृथ्वी भी तुम्हारे हाथ से चली जाएगी। नंदीश्वर कहते हैं, हे मुने, जब अर्जुन की सब तरह से रक्षा करने के लिए किरात रूपधारी परमेश्वर शंभु ने उनकी भक्ति की दृढ़ता की परीक्षा के लिए ऐसी बातें कही, तब वह शिवदूत उसी समय अर्जुन के पास पहुंचा और उसने वह सारा वृतांत उनसे विस्तार पूर्वक कह सुनाया। उसकी बात सुनकर अर्जुन ने उस समागत दूत से कहा, दूत, तुम जाकर अपने सेनापति से कहो कि तुम्हारे कहे अनुसार करने से सारी बातें विपरीत हो जाएंगी। अगर मैं तुम्हें अपना बाण दे देता हूं तो निस्संदेह मैं अपने कुल को दूषित करने वाला सिद्ध हो जाऊंगा। इसलिए भले ही मेरे भाई दुखी हो जाएं और मेरी सारी विद्याएं भी निष्फल हो जाएं, तुम आओ तो सही। मैंने ऐसा कभी भी कहीं नहीं सुना कि कहीं कोई शेर गीदड़ से डर गया हो। इस प्रकार राजा कभी भी वनेचर से भयभीत नहीं हो सकता। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, अर्जुन के ऐसा कहने पर वह दूत फिर से अपने स्वामी के पास लौट गया और उसने अर्जुन की कही हुई सारी बातें उनके सामने विशेष रूप से सुना दी। उन्हें सुनकर किरात वेशधारी सेनानायक महादेव जी अपनी सेना के साथ अर्जुन के सम्मुख आ गए। उन्हें आया हुआ देखकर अर्जुन ने शिवजी का ध्यान किया, फिर निकट जाकर उनके साथ अत्यंत भीषण संग्राम छेड़ दिया। इस प्रकार गणों सहित महादेव जी के साथ अर्जुन का बड़ा भारी युद्ध हुआ। अंत में अर्जुन ने शिव जी के चरण कमल का ध्यान किया। उनका ध्यान करने से अर्जुन का बल और बढ़ गया। तब वे शंकर जी के दोनों पैर पकड़कर उन्हें घुमाने लगे। उस समय भक्त वत्सल महादेव जी हंस रहे थे।
मुने, भक्त पराधीन होने के कारण वे अर्जुन को अपनी दासता प्रदान करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ऐसी लीला रची थी, अन्यथा ऐसा होना सर्वथा असंभव था। फिर शंकर जी ने भक्त परावशता के कारण मुस्कुराकर वहीं अपना सौम्य और अद्भुत रूप सहसा प्रकट कर दिया। हे पुरुषोत्तम, पुराणों में वर्णित है कि व्यास जी ने अर्जुन को ध्यान करने के लिए जिस सर्व सिद्धिदाता रूप का उपदेश दिया था, शिव जी ने वही रूप अर्जुन को दिखाया। तब ध्यान द्वारा प्राप्त होने वाले शिव जी के उस सुंदर रूप को देखकर अर्जुन को महान विस्मय हुआ। फिर वे लज्जित होकर स्वयं पश्चाताप भी करने लगे कि अहो, जिनको मैंने प्रमुख रूप से वर्ण किया है, वे तो त्रिलोकी के अधीश्वर कल्याणकर्ता साक्षात स्वयं शिव हैं। हाय, इस समय मैंने ये क्या कर डाला? ओहो, भगवान शिव की माया तो बड़ी बलवती है, वो बड़े बड़े मायावियों को भी मोह में डाली देती है, फिर मेरी तो विसात ही क्या है। उन्हीं प्रभु ने अपने रूप को छिपाकर ये कौन सी लीला रची है? मैं तो उनके द्वारा आज छला गया। इस प्रकार अपनी बुद्धि से भलीभांति विचार करके अर्जुन ने प्रेम पूर्वक हाथ जोड़कर और मस्तक झुकाकर भगवान शिव को प्रणाम किया। फिर खिन्न मन से ऐसा कहा, देवाधिदेव महादेव, आप तो बड़े कृपालु और भक्तों के कल्याण करता है। सर्वेश, आपको मेरा अपराध क्षमा कर देना चाहिए। इस समय आपने अपने रूप को छिपाकर ये कौन सा खेल खेला है प्रभु? आपने तो मुझे छल ही लिया। हे प्रभु, आप स्वामी के साथ युद्ध करने वाले मुझको धिक्कार है। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, इस प्रकार पांडुपुत्र अर्जुन को महान पश्चाताप हुआ। फिर वे शीघ्र ही महाप्रभु शंकर जी के चरणों में लौट गए। ये देखकर भक्त वत्सल महेश्वर का मन प्रसन्न हो गया। तब वे अर्जुन को अनेकों प्रकार से आश्वासन देकर इस प्रकार बोले। शंकर जी ने कहा, पार्थ, तुम तो मेरे परम भक्त हो, इसलिए दुख मत करो। ये तो मैंने आज तुम्हारी परीक्षा लेने के लिए ही ऐसी लीला रची थी, इसलिए अब तुम इस शोक को त्याग दो। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, ऐसा कहकर भगवान शिव ने अपने दोनों हाथों से पकड़कर अर्जुन को उठा लिया और अपने तथा गणों के सामने उनकी लाज का निवारण किया। फिर भक्त वत्सल भगवान शंकर वीरों में मान्य पांडुपुत्र अर्जुन को सब तरह से हर्ष प्रदान करते हुए प्रेम पूर्वक बोले। शिव जी ने कहा, हे पांडवों में श्रेष्ठ अर्जुन, मैं तुम पर परम प्रसन्न हूँ। अब तुम कोई वर मांगो। इस समय तुमने जो मुझ पर प्रहार और आघात किया है उसे मैंने अपनी पूजा मान लिया है। साथ ही ये सब तो मैंने अपनी इच्छा से किया है, इसमें तुम्हारा अपराध ही क्या है? इसलिए तुम्हारी जो कोई भी इच्छा हो वो मांग लो, क्योंकि मेरे पास कोई भी ऐसी वस्तु नहीं है जो मैं तुम्हें ना दे सकूं। ये जो कुछ भी हुआ है वह शत्रुओं में तुम्हारे यश और राज्य की स्थापना करने के लिए ही हुआ है। तुम्हें इसका दुख नहीं मानना चाहिए, ना ही तुम्हें पश्चाताप करना चाहिए। इसलिए हे अर्जुन, अब तुम अपनी सारी घबराहट छोड़ दो।
नंदीश्वर कहते हैं, मुने, भगवान शंकर के ऐसा कहने पर अर्जुन भक्तिपूर्वक सावधानी से खड़े होकर शंकर जी से बोले। अर्जुन ने कहा, हे शंभो, आप तो बड़े उत्तम स्वामी हैं, आपको भक्त बहुत प्रिय हैं। हे देव, भला मैं आपकी करुणा का क्या वर्णन कर सकता हूँ? हे सदाशिव, आप तो बड़े कृपालु हैं। ऐसा कहकर अर्जुन ने महाप्रभु शंकर की सिद्धयुक्त होकर और वेद सम्मत स्तुति आरंभ कर दी। अर्जुन बोले, आप देवाधिदेव को नमस्कार है। हे कैलाशवासिन, आपको प्रणाम है। हे सदाशिव, आपको अभिवादन है। हे पंचमुख परमेश्वर, आपको मैं शीश झुकाता हूँ। आप जटाधारी और तीनों नेत्रों से विभूषित हैं, आपको बारंबार नमस्कार है। आप प्रसन्न रूप वाले तथा सहस्त्र मुखों से युक्त हैं, आपको प्रणाम है। हे नीलकंठ, आपको मेरा नमस्कार प्राप्त हो। मैं सद्योजात को अभिवादन करता हूँ। वामांक में गिरिजा को धारण करने वाले हे वृषध्वज, आपको प्रणाम है। दस भुजाधारी आप परमात्मा को पुनः पुनः अभिवादन है। आपके हाथों में डमरू और कपाल शोभा पाते हैं और आप नरमुंडों की माला धारण करते हैं। आपको नमस्कार है। आपका श्री विग्रह शुद्ध स्फटिक और निर्मल कपूर के समान गौर वर्ण का है। हाथों में पिनाक सुशोभित है और आप उत्तम त्रिशूल धारण किए हुए हैं। आपको प्रणाम है। हे गंगाधर, आप व्याघ्र चर्म का उत्तरीय और गज चर्म का वस्त्र लपेटने वाले हैं। आपके अंगों में नाग लिपटे रहते हैं। आपको बारंबार अभिवादन है, आपको बारंबार नमस्कार है। सुंदर लाल लाल चरणों वाले आपको नमस्कार है। नंदी आदि गणों द्वारा सेवित आप गणनायक को प्रणाम है। जो गणेश स्वरूप है, कार्तिकेय जिनके अनुगामी है, जो भक्तों को भक्ति और मुक्ति प्रदान करने वाले हैं, उन आपको पुनः पुनः नमस्कार है। आप निर्गुण, सगुण, रूप रहित, रूपवान, कलायुक्त और निष्कल हैं। आपको मैं बारंबार सिर झुकाता हूँ। जिन्होंने मुझ पर अनुग्रह करने के लिए किरात वेश धारण किया है, जो वीरों के साथ युद्ध करने के लिए प्रेमी तथा नाना प्रकार की लीलाएं करने वाले हैं, उन महेश्वर को प्रणाम है। जगत में जो कुछ भी रूप दृष्टिगोचर हो रहा है, वह सब आपका ही तेज कहा जाता है। आप चिद्रूप हैं और अन्वय भेद से त्रिलोकी में रमण कर रहे हैं। जैसे धूल कणों की, आकाश में उदय हुई तारिकाओं की और बरसते हुए जल की बूंदों की गणना नहीं की जा सकती। हे महादेव, उसी प्रकार आपके गुणों की भी कोई संख्या नहीं है। नाथ, आपके गुणों की गणना करने में तो वेद भी समर्थ नहीं है और मैं तो एक मंदबुद्धि व्यक्ति हूँ, फिर मैं उनका वर्णन भला कैसे कर सकता हूँ? हे महेशान, आप जो कोई भी हो, आपको मेरा नमस्कार है। हे महेश्वर, आप मेरे स्वामी हैं और मैं आपका दास हूँ, इसलिए आपको मुझ पर कृपा तो अवश्य ही करनी चाहिए।
नंदीश्वर कहते हैं, हे मुने, अर्जुन द्वारा किए गए इस स्तवन को सुनकर भगवान शंकर का मन परम प्रसन्न हो गया। तब वे हंसते हुए फिर से अर्जुन से बोले। शंकर जी ने कहा, हे वत्स, अब अधिक कहने से भला क्या लाभ? तुम मेरी बात सुनो और अपना अभीष्ट वर मांग लो। इस समय तुम जो कुछ भी कहोगे वो सब मैं तुम्हें अवश्य प्रदान करूंगा। नंदीश्वर कहते हैं, हे महर्षि, शंकर जी के ऐसा कहने पर अर्जुन ने हाथ जोड़कर नतमस्तक होकर सदाशिव को प्रणाम किया और फिर प्रेम पूर्वक गदगद वाणी में कहना आरंभ किया, हे विभो, आप तो स्वयं ही अंतर्यामी रूप से सबके अंदर विराजमान हैं, अतः घट घट की जानने वाले हैं। ऐसी दशा में मैं आपसे भला क्या कहूं? फिर भी मैं जो कुछ कहता हूं उसे आप सुनिए। भगवान, मुझ पर शत्रुओं द्वारा जो संकट आन पड़ा था वह तो आपके दर्शनों से ही विनष्ट हो गया। अब जिस प्रकार मुझे इस लोक की परासिद्धि प्राप्त हो सके वैसी कृपा कीजिए। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, इतना कहकर अर्जुन ने भक्त वत्सल भगवान शंकर को नमस्कार किया और फिर वे हाथ जोड़कर मस्तक झुकाए हुए उनके निकट खड़े हो गए। जब स्वामी शिवजी को ये ज्ञात हो गया कि ये पांडुपुत्र अर्जुन मेरा अनन्य भक्त है, तब वे भी परम प्रसन्न हुए। फिर उन परमेश्वर ने अपने पाशुपत नामक अस्त्र को, जो सर्वथा समस्त प्राणियों के लिए दुर्जय है, अर्जुन को दे दिया और इस प्रकार कहा, वत्स, मैंने तुम्हें अपना महान अस्त्र दे दिया। इसे धारण करने से अब तुम समस्त शत्रुओं के लिए अजेय हो जाओगे। जाओ, विजय लाभ करो। साथ ही मैं श्री कृष्ण से भी कहूंगा कि वे तुम्हारी सहायता करेंगे, क्योंकि श्री कृष्ण मेरे आत्मस्वरूप भक्त और मेरा कार्य करने वाले हैं। भारत, मेरे प्रभाव से तुम निष्कंटक राज्य भोगो और अपने भाई युधिष्ठिर से सर्वदा नाना प्रकार के धर्म कार्य कराते रहो। नंदीश्वर कहते हैं, मुने, ऐसा कहकर शंकर जी ने अर्जुन के मस्तक पर अपना कर कमल रख दिया और अर्जुन द्वारा पूजित होकर वे शीघ्र ही अंतर्ध्यान हो गए। इस प्रकार भगवान शंकर से वरदान और अस्त्र पाकर अर्जुन का मन प्रसन्न हो गया। तब वे अपने मुख्य गुरु शिवजी का भक्ति पूर्वक स्मरण करते हुए अपने आश्रम को लौट गए। वहां अर्जुन से मिलकर सभी भाइयों को ऐसा आनंद प्राप्त हुआ मानो मृतक शरीर में प्राणों का संचार फिर से हो गया हो। उत्तम व्रत का पालन करने वाली द्रौपदी को अत्यंत सुख मिला। जब उन पांडवों को ये ज्ञात हो गया कि शिवजी परम संतुष्ट हो गए हैं, तब उनके हर्ष का कोई पार नहीं रहा। उन्हें अर्जुन के मुख से संपूर्ण वृतांत सुनने से तृप्ति ही नहीं होती थी। उस समय उस आश्रम में महामनस्वी पांडवों का भला करने के लिए चंदन युक्त पुष्पों की वर्षा होने लगी। तब उन्होंने हर्षपूर्वक संपत्ति दाता तथा कल्याणकर्ता शिव को नमस्कार किया और फिर तेरह वर्ष की अवधि को समाप्त हुई जानकर यह निश्चय किया कि अवश्य अब हमारी विजय होगी। इसी अवसर पर जब श्री कृष्ण को पता चला कि अर्जुन लौटकर आ गए हैं, तब ये समाचार सुनकर उन्हें बड़ा सुख मिला और वे अर्जुन से मिलने के लिए वहां पधारे और कहने लगे, हे अर्जुन, हे पार्थ, इसीलिए मैंने कहा था कि शंकर जी संपूर्ण कष्टों का नाश करने वाले हैं। मैं तो नित्य उनकी सेवा करता हूँ, इसलिए आप लोग भी उनकी सेवा करें। मुने, इस प्रकार आज मैंने शंकर जी के किरात नामक अवतार का वर्णन किया। जो इसे सुनता है अथवा दूसरे को सुनाता है, भगवान शिव सदा उनकी रक्षा करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। भगवान शिव के सभी अवतारों का वर्णन नंदीश्वर श्री सनत कुमार जी से कर रहे हैं। नंदीश्वर कहते हैं, हे मुने, अब तुम सर्वव्यापी भगवान शंकर के बारह अन्य ज्योतिर्लिंग स्वरूपी अवतारों का वर्णन भी सुनो, जो अनेक प्रकार के मंगल करने वाले हैं। उनके नाम ये हैं: सौराष्ट्र में सोमनाथ, श्री शैल पर मल्लिकार्जुन, उज्जयिनी में महाकाल, ओंकार में अमरेश्वर, हिमालय पर केदार, डाकिनी में भीमशंकर, काशी में विश्वनाथ, गौतमी के तट पर त्र्यंबकेश्वर, चिताभूमि में वैद्यनाथ, दारुकवन में नागेश्वर, सेतुबंध पर रामेश्वर और शिवालय में घुष्मेश्वर। हे मुने, परमात्मा शंभु के ये ही वे बारह अवतार हैं। ये दर्शन और स्पर्श करने से मनुष्यों को सभी प्रकार का आनंद और सुख प्रदान करते हैं। मुने, उनमें पहला अवतार सोमनाथ का है। ये चंद्रमा के दुख का विनाश करने वाला है। इनका पूजन करने से क्षय और कुष्ठ आदि रोगों का नाश हो जाता है। ये सोमेश्वर नामक शिव अवतार सौराष्ट्र नामक पावन प्रदेश में लिंग रूप से स्थित है। पूर्व काल में चंद्रमा ने इनकी ही पूजा की थी। वहीं संपूर्ण पापों का विनाश करने वाला एक चंद्रकुंड भी है, जिसमें स्नान करने से बुद्धिमान मनुष्य संपूर्ण रोगों से मुक्त हो जाता है। परमात्मा शिव के सोमेश्वर नामक महालिंग का दर्शन करने से मनुष्य हर पाप से मुक्त हो जाता है और उसे भोग और मोक्ष भी बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। तात, शंकर जी का मल्लिकार्जुन नामक दूसरा अवतार श्री शैल पर हुआ। वह भक्तों को अभीष्ट फल प्रदान करने वाला है। मुने, भगवान शिव परम प्रसन्नता पूर्वक अपने निवास भूत कैलाश गिरी से लिंग रूप में श्री शैल पर पधारे हैं। पुत्र प्राप्ति के लिए इनकी ही स्तुति की जाती है। हे मुने, ये जो दूसरा ज्योतिर्लिंग है वह दर्शन और पूजन करने से महासुख कारक होता है और अंत में मुक्ति भी प्रदान कर देता है, इसमें तनिक भी संशय नहीं। तात, शंकर जी का महाकाल नामक तीसरा अवतार उज्जैनी नगरी में हुआ। वह अपने भक्तों की रक्षा करने वाला है। एक बार रत्नमाल निवासी दूषण नामक असुर, जो वैदिक धर्म का विनाशक, विप्रदोही और सब कुछ नष्ट करने वाला था, उज्जैनी में जा पहुंचा। तब वेद नामक ब्राह्मण के पुत्र ने शिव जी का ध्यान किया। फिर तो शंकर जी ने तुरंत ही प्रकट होकर हुंकार द्वारा उस असुर को भस्म कर दिया। फिर अपने भक्तों का सर्वथा पालन करने वाले शिव देवताओं के प्रार्थना करने पर महाकाल नामक ज्योतिर्लिंग स्वरूप से वहीं पर प्रतिष्ठित हो गए।
इन महाकाल नामक लिंग का प्रयत्न पूर्वक दर्शन और पूजन करने से मनुष्य की सारी कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और अंत में उसे परम गति की प्राप्ति हो जाती है। परम आत्मबल से संपन्न परमेश्वर शंभु ने अपने भक्तों को अभीष्ट फल प्रदान करने वाला ओंकार नामक चौथा अवतार भी धारण किया। मुने विंध्यगिरि ने भक्ति पूर्वक विधि विधान से शिवजी का पार्थिव लिंग स्थापित किया। उसी लिंग से विंध्य का मनोरथ पूर्ण करने वाले महादेव प्रकट हुए। तब देवताओं के प्रार्थना करने पर भुक्ति मुक्ति के प्रदाता भक्त वत्सल लिंग रूपी शंकर वहां दो रूपों में विभक्त हो गए। मुनीश्वर, उनमें एक भाग ओंकार में ओंकारेश्वर नामक उत्तम लिंग के रूप में प्रतिष्ठित हुआ और दूसरा पार्थिव लिंग परमेश्वर नाम से प्रसिद्ध हो गया। मुने, इन दोनों में जिस किसी का भी दर्शन पूजन किया जाए उसे भक्तों की अभिलाषा पूर्ण करने वाला अवश्य ही समझना चाहिए। महामुने, इस प्रकार मैंने तुम्हें इन दोनों महादिव्य ज्योतिर्लिंगों का वर्णन सुना दिया। परमात्मा शिव के पांचवें अवतार का नाम है केदारेश। यह केदार में ज्योतिर्लिंग रूप से स्थित है। मुने, वहां श्री हरि के जो नर नारायण नामक अवतार हैं, उनके प्रार्थना करने पर शिवजी हिमगिरी के केदार शिखर पर स्थित हो गए। वे दोनों उस केदारेश्वर लिंग की नित्य पूजा करते हैं। वहां शंभु दर्शन और पूजन करने वाले भक्तों को अभीष्ट प्रदान करते हैं। तात, सर्वेश्वर होते हुए भी शिव इस खंड के विशेष रूप से स्वामी हैं। शिव जी का ये अवतार संपूर्ण अभीष्टों को प्रदान करने वाला है। महाप्रभु शंभु के छठे अवतार का नाम भीम शंकर है। इस अवतार में उन्होंने बड़ी बड़ी लीलाएं की हैं और भीमासुर का विनाश किया है। कामरूप देश के अधिपति राजा सुदक्षिण शिव जी के परम भक्त थे। भीमासुर उन्हें पीड़ित कर रहा था। तब शंकर जी ने अपने भक्त को दुख देने वाले उस अद्भुत असुर का वध करके उनकी रक्षा की थी। फिर राजा सुदक्षिण के प्रार्थना करने पर स्वयं शंकर जी डाकिनी में भीम शंकर नामक ज्योतिर्लिंग रूप से स्थित हो गए। मुने, जो संपूर्ण ब्रह्मांड स्वरूप तथा भोग मोक्ष का दाता है, वह विश्वेश्वर नामक सातवां अवतार काशी में हुआ। मुक्तिदाता सिद्ध स्वरूप स्वयं भगवान शंकर अपनी पुरी काशी में ज्योतिर्लिंग रूप में स्थित हैं। विष्णु आदि सभी देवता, कैलाशपति शिव और भैरव नित्य उनकी पूजा करते हैं। जो काशी विश्वनाथ के भक्त हैं और नित्य उनके नामों का जप करते रहते हैं, वे कर्मों से निर्लिप्त होकर कैवल्य पद के भागी बन जाते हैं। चंद्रशेखर शिव का जो त्र्यंबक नामक आठवां अवतार है, वह गौतम ऋषि के प्रार्थना करने पर गौतमी नदी के तट पर प्रकट हुआ था।
गौतम की प्रार्थना से उन मुनि को प्रसन्न करने के लिए शंकर जी प्रेम पूर्वक ज्योतिर्लिंग रूप से वहां अचल होकर स्थित हो गए। अहो, उन महेश्वर का दर्शन और स्पर्श करने से सारी कामनाएं सिद्ध हो जाती हैं, फिर मुक्ति भी मिल जाती है। शिव जी के अनुग्रह से शंकर प्रिया परम पावनी गंगा गौतम के स्नेहवश वहां गौतमी नाम से प्रवाहित हुई। उनमें नवा अवतार वैद्यनाथ नाम से प्रसिद्ध है। इस अवतार में बहुत सी विचित्र लीलाएं करने वाले भगवान शंकर रावण के लिए आविर्भूत हुए थे। उस समय रावण द्वारा अपने लाए जाने को ही कारण मानकर महेश्वर ज्योतिर्लिंग स्वरूप से चिताभूमि में प्रतिष्ठित हो गए। उस समय से वे त्रिलोकी में वैद्यनाथेश्वर नाम से विख्यात हुए। वे भक्तिपूर्वक दर्शन और पूजन करने वाले को भोग मोक्ष के प्रदाता हैं। मुने, जो लोग इन वैद्यनाथेश्वर शिव के महात्म्य को पढ़ते अथवा सुनते हैं, उन्हें ये भुक्ति मुक्ति का भागी बना देता है। दसवां नागेश्वर अवतार कहलाता है। ये अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए प्रकट हुआ था। ये सदा दुष्टों को दंड देता रहता है। इस अवतार में शिवजी ने दारुक नामक राक्षस को, जो धर्मघाती था, मारकर वैश्यों के स्वामी अपने सुप्रिय नामक भक्त की रक्षा की थी। फिर बहुत सी लीलाएं करने वाले वे प्रभु शंभु लोगों का उपकार करने के लिए अंबिका सहित ज्योतिर्लिंग स्वरूप से स्थित हो गए। मुने, नागेश्वर नामक उस शिवलिंग का दर्शन करने और अर्चन करने से राशि के राशि महान पातक तुरंत विनिष्ट हो जाते हैं। मुने, शिवजी का ग्यारहवां अवतार रामेश्वर अवतार कहलाता है। वह श्री रामचंद्र जी का प्रिय करने वाला है। उसे श्री राम ने ही स्थापित किया था। जिन भक्त वत्सल शंकर ने परम प्रसन्न होकर श्री राम को प्रेम पूर्वक विजय का वरदान दिया, वे ही लिंग रूप में आविर्भूत हुए। मुने, तब श्री राम के अत्यंत प्रार्थना करने पर वे सेतुबंध पर ज्योतिर्लिंग रूप से स्थित हो गए। उस समय श्री राम ने उनकी भली भांति पूजा की। रामेश्वर की अद्भुत महिमा की भूतल पर किसी से तुलना नहीं की जा सकती। ये सर्वदा भुक्ति मुक्ति की प्रदायिनी और भक्तों की कामना पूर्ण करने वाली है। जो मनुष्य सद्भक्ति पूर्वक रामेश्वर लिंग को गंगाजल से स्नान कराएगा, वह जीवन मुक्त ही है। वह इस लोक में जो देवताओं के लिए भी दुर्लभ है, ऐसे संपूर्ण भोगों को भोगने के बाद परम ज्ञान को प्राप्त हो जाएगा। फिर उसे कैवल्य मोक्ष मिल जाएगा। घुष्मेश्वरा अवतार शंकर जी का बारहवां अवतार है। वह नाना प्रकार की लीलाओं का कर्ता और भक्त वत्सल तथा घुष्मा को आनंद देने वाला है। मुने, घुष्मा का प्रिय करने के लिए भगवान शंकर दक्षिण दिशा में स्थित देवशैल के निकटवर्ती एक सरोवर में प्रकट हुए। मुने, घुष्मा के पुत्र को सुदेही ने मार डाला था। फिर उसे जीवित करने के लिए घुष्मा ने शिवजी की आराधना की। तब उनकी भक्ति से संतुष्ट होकर भक्त वत्सल शंभु ने उनके पुत्र को बचा लिया।
फिर कामनाओं के पूरक शंभु घुष्मा की प्रार्थना से उस सरोवर में ज्योतिर्लिंग रूप से स्थित हो गए। उस समय उनका नाम घुष्मेश्वर हुआ। जो मनुष्य उस शिवलिंग का भक्तिपूर्वक दर्शन और पूजन करता है, वह इस लोक में संपूर्ण सुखों को भोग कर अंत में मुक्ति लाभ करता है। सनत कुमार जी, इस प्रकार मैंने तुमसे इस बारह दिव्य ज्योतिर्लिंगों का वर्णन किया है। ये सभी भोग और मोक्ष के प्रदाता हैं। जो मनुष्य ज्योतिर्लिंगों की इस कथा को पढ़ता अथवा सुनता है, वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है और भोग मोक्ष को भी प्राप्त कर लेता है। इस प्रकार मैंने शतरुद्र नाम की संहिता का वर्णन कर दिया। ये शिव के सौ अवतारों की उत्तम कीर्ति से संपन्न तथा संपूर्ण अभीष्ट फलों को देने वाली है। जो मनुष्य इसे नित्य समाहित चित्त से पढ़ता अथवा सुनता है, उसकी सारी इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं और अंत में उसे निश्चय ही मुक्ति भी मिल जाती है।
जय भोलेनाथ। ये थी आज की कथा। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। इसके आगे का विस्तार पूर्वक वर्णन आप सभी अगली कथा में जरूर सुनिएगा।